अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए वन पॉट रेसिपी जो कि है मटर पुलाव की बेहतरीन सी रेसिपी। तो वीडियो को फ्रेंड्स एंड तक देखिएगा, कुछ भी स्किप नहीं कीजिएगा और ये बहुत मज़े की बनकर रेडी हो जाती हैं। 10 से 12 मिनट में आप ये के ये मज़ेदार से मटर पुलाव बनकर रेडी हो जाते हैं। तो ये झटपट क्विक रेसिपी कैसे बनेगी आ, मैं आपके साथ शेयर करूँगी तमाम टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। तो वीडियो को फ्रेंड्स एंड तक देखिएगा, कुछ भी स्किप नहीं कीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो ये मज़ेदार से मटर पुलाव को जो है आप आराम से किसी भी रायते सैलेड के साथ या कबाब के साथ सर्व कर सकते हैं और जब भी आपका दिल चाहे तो उसको आराम से झटपट से 10 मिनट में बनाकर रेडी कर सकते हैं। आज हम बनाएंगे प्रेशर कुकर में, तो चलें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम करते हैं। वन थर्ड कप मैंने इसके अंदर ऑयल ऐड किया, साथ में कुछ गरम मसाले ऐड कर दिए हैं, ज़ीरा, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, दालचीनी और शाहज़ीरा और मैंने एक लार्ज साइज़ की प्याज को डाल दिया, साथ में तेज़पात भी डाला है फ्रेंड्स, वो डाल के मैंने ऐड कर दिया और इसको अच्छे से भून लिया है। प्याज थोड़ी सी ट्रांसलूसेंट हो गई तो मैंने इसके अंदर वन कप जो है मटर ऐड किया और दो लार्ज साइज़ के मैंने टमाटर को रफली चॉप करके ऐड कर दिया है और उसको अच्छा सा भून लेंगे। साथ में ऐड करेंगे फ्रेशली लहसुन अदरक का पेस्ट। फ्रेंड्स जब भी आप इस तरह की रेसिपी ट्राई करें तो कोशिश करें लहसुन अदरक आपने फ्रेशली पीसना है। साथ में ऐड करेंगे वन टेबल स्पून जो है salt and one tablespoon इसके अंदर मैंने ऐड किया शुगर, जैसा कि मैं हमेशा ऐड करती हूँ। तो नमक मुझे थोड़ा कम लग रहा था फ्रेंड्स, तो मैंने थोड़ा सा वन फोर टीस्पून मज़ीद ऐड किया है। तो यहाँ मैंने तकरीबन तक, दो से ढाई कप चावल लिए हैं। इसको अच्छे से वॉश करके सोक कर लिया था और सोक करने के बाद जो है आधे घंटे मैंने इसको सोक किया है। तो आप आ, के राइस का आपको पता होगा कि वो कितना टाइम लेते हैं, आपने उसी हिसाब से इसको सोक करना है और उसी के हिसाब से पानी डालना है। तो मैंने ढाई कप चावल लिए हैं तो मैं इसके अंदर साढ़े चार कप पानी डालूँगी क्योंकि मैं प्रेशर कुकर में बना रही हूँ तो इसमें थोड़ा सा पानी कम ही जाएगा। आप चार भी रखेंगे तो भी बहुत मज़े के बनेंगे। साथ ही मैंने यहाँ फ्रेंड्स जो है टिप है कि इसके अंदर आप वन टेबल स्पून देसी घी ऐड कर देंगे ना तो इसका मज़ा दोबाला हो जाएगा। बस आपने उसके बाद लिड लगा देना है और एक प्रेशर देने के बाद, एक विसल देने के बाद दो मिनट के लिए आपने लो फ्लेम पे रखना है और फिर बर्नर बंद कर देना है। उसके बाद पाँच से सात मिनट के बाद आप खोलेंगे अपना प्रेशर कुकर तो आप ये देख सकते हैं कि कितने मज़ेदार से देखने में ही इतने टेम्पटिंग है कि जब आप बनाएंगे तो इसका ओरिजिनल फ्लेवर आपको पता चलेगा। तो ज़रूर रेसिपी ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स।
ये बहुत मज़े की झटपट बन जाने वाली मटर पुलाव की रेसिपी है और किसी भी चीज़ की इसको ज़रूरत नहीं है, मगर आप इसको लहसुन की चटनी के साथ, लहसुन और मिर्च की चटनी के साथ इंजॉय कर सकते हैं। ये शामी कबाब या रायता जिसके साथ आप सर्व करना चाहें। बच्चे तो वैसे ही बहुत मज़े से खाते हैं ये राइस, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप अपने किसी भी लंच मेन्यू में, किसी भी डिनर मेन्यू में इसको शामिल कर सकते हैं। या तो आने वाली है ईद, आप अपने ईद मेन्यू में भी इसको शामिल कर सकते हैं। राइस प्लेटर को बहुत मज़े की बनती है। फ्रेंड्स ज़रूर अपना फीडबैक दीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अफशां फूड्स को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि मैं अफशां आपके लिए लेकर आती हूँ होम इंग्रेडिएंट से बजट फ्रेंडली चीज़ें। तो होपफुली आप लोगों को रेसिपी अच्छी लग रही होगी। फ्रेंड्स रेसिपी अच्छी लगी तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अपना फीडबैक देना भूलिएगा नहीं। फिर मिलूँगी मैं आपसे कुछ नया लेकर, कुछ नई रेसिपी के साथ। तब तक आप अपना बहुत ख्याल रखें और रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। कहाँ कहाँ से देख रहे हैं ये भी बताया करें। आपके मैसेजेस का, आपके फीडबैक का अफशां फूड्स को रहता है इंतज़ार, तो अपना फीडबैक देना भूलिएगा नहीं। अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखिए, खुश रहिए, आसानियाँ पैदा कीजिए। Love you all, tata, bye bye, take care, अल्लाह हाफिज़।